है है नहीं हो जाएगा बिल्कुल हो जाएगा शोर व्य नाट कि रिक्वेस्ट आईए दोस्तों से लेकिन मेरे दोस्तों से नहीं मेरी वाइव की दोस्तों से आ रहे हैं सब लोग पनीर मखनी का रिक्वेस्ट आया है Hello and welcome Welcome to Havel's Easy Cooking Delights, मैं हूँ Chef Ajay Chopra और मैं cooking को आपके लिए आसान बना रहा हूँ तो चलिए स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले इसमें मैं डालूँगा थोड़ा सा तेल, टमाटर को खोला सा भून लेंगे, थोड़ी सी हरिमिज, जावित्री, थोड़ी सी छोटी लाइची, ताती इसमें जाएगा थोड़ा सा गारलिक, अब इसमें हम थोड़ी से मसाले डाले थोड़ी सी लाल मिच पाउडर, टमाटर जब थोड़े से भुन जाएंगे, उसके बाद हम इसमें डालेंगे पानी, मैं इस ग्रेवी क्यों बना रहा हूँ, हैवल्स के इंडक्शन पैन पे, तो इसकी सबसे बढ़िया जो बात ही है कि अगर आप खाना बनाते बनाते कुछ और करने लग जाएं, तो यह खाना जलेगा नहीं, क्योंकि इसमें प्रीस से टाइमर है, यह अपने आप बंद हो जाएगा, अब इसको थोड़े धर धक के पकाना है, अब इसमें टाइम बचाने के लिए, मैं थोड़े से काजू डाल देता हूँ, अनहल्दी रेसिपी जर बिल्कुल पक चुके हैं, अभी इसको हमें पीसने से पहले, यह जो हमने इलाइची और जावितुरी को डाल था, उसको हमें निकाल देंगे, अब यह मिक्सिर को हमें हमारे हैवल्स प्रीमो में अच्छी तरह से ब्लेंड करना है, और उसके लिए इसको थोड़ा ठंडा कर करना ज़रूरी है, इस मिक्सि का एक बहुत स्पेशल फीचर है, एक तो है लॉक और दूसरा है, हाथों को छुट्टी मिलेगी क्योंकि अब क्रीमी मखनी ग्रेवी बिल्कुल तयार है, इस ग्रेवी को थोड़ा और पकाना है, लेकिन साथ में जाएगा थोड़ा सा मखन, जब तक यह हो रहा है तब तक हम पनीर काट लेते हैं, अब इस स्टेज पे हम डालेंगे थोड़ा सा नमक और साथ ही डालेंगे थोड़ी सी क थोड़े से शेहद के साथ, फाइनली इस ग्रेवी को फिनिश किया जाएगा हलकी सी कसूरी मेथी पाउडर के साथ, पनीर मकनी बिलकुल तयार और इसको मैं अब आपको प्रेजेंट करके भी दिखाऊंगा, सिंपल, इजी, घर में बना सकते हैं, मेरी नानी के रेशिपी अब आपकी हुई, आप भी बनाएए, खुश रहे हैं। कि अब तरी द आपकी हुई हैं।